हेलो दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमाई चैनल पर दोस्तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही खास टॉपिक लेकर आए हैं आज हम आपको संत्रों को छिलके से जुड़े कुछ गरे लूप चार बताएंगे आपके बाल एकदम रफ और बेजान दिखाई दिखाई देते हैं तो संत्रे के छिलके आपके लिए वर्दान साबित हो सकते हैं संत्रे के छिलकों को पीस कर बालों में लगा कर कुछ देर रखें और फिर आप अपने बालों को दो लें इससे बाल चमकीले और मुलायम हो जाएंगे संत्रे के छिलकों को पीस कर उसमें गुलाब जल मिलाकर चेरे पर लगाने से दाग वा धपे मिट जाते हैं संत्रे के छिलके में क्लीजिंग, एंटी एंक फंगल और एंटी बेक्टीरियल गुण पाये जाते हैं जो की पिंपल और एकने से लड़ने में सायक होते हैं संत्रे के चिलके को सुखा कर पीस कर उसे दई में मिलाकर स्किन पर लगाने से स्किन ग्लोइंग वा स्मूथ बनती है संत्रे के छिलकों को बेसन में मिलाकर लगाना ओली स्किन वालों के लिए विशेश रूप से फाइदेमन होता है और पिये पिंपल्स को खत्म कर देता है एक अध्यन के अनुसा यदि किसी विक्ति को कोलेस्ट्रावल की प्रॉलम हो तो ऐसे में संत्रे के छिलकों में ऐसा गुण पाया जाता है जिससे उच कलेस्ट्रावल जो मोटापे से गरस विक्तियों को फाइदा हो सकता है साथ ही ये कैंसर वा हड्डियों की कमजोरी जैसी समस्याव में भी विशेश रूप से लाबदायक है इसके छिलके में पाशन चक्ति बढ़ाने की शमता होती है यहें पाचन में सुदार, गैज, उल्टी, हाटबन और अमली ड़कार को दूर करने में मजद करता है यहें भूख बढ़ाता है और मतली से रहा दिलाने का काम करता है साथ ही संत्रे का छिलका क्रिमी का नाश करने वाला वा बुखार को मिटाने वाला भी होता है इसलिए इन सभी रोगों के रोग्यों को संत्रे का छिलका पीस का खिलाना फाइदे मन होता है नारंगी के छिलके में एक विशेश प्रकार की गंद वाला तेल पाया जाता है इस तेल का उपयोग तंत्रिकाव को शांत करने वा गैरी नींद के लिए किया जाता है नहाने के पानी में इसकी 2-3 बुद तेल डालिए और फिर देखिए आपको कितनी मीठी निंद आती है तो दोस्तों ये हमने आपको संत्रे के छिलकों के कुछ बैतरीन उफियोग बताए अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे शेयर दरू करें और अगर आप कोई भी जानकारी जानना चाते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखे हम जन्द ही आपको इसका उत्तर देंगे धर्ने बाद